वेलकम ड़े जीके टरिक्सवित प्रनौव तो आज के लेक्चर में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं वाट इस टुड़िज डिस्केशन तो आरबे ओफिसर टरिक्सवित प्रनौव को सब्सक्राब नहीं क्यों होगा तो पहले सब्सक्राब कर दीजे और बैल एकन पर प्रिस कर अगर आपको वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो इसके लिंक कॉपी करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजे आपके वाट्सअप फेस्बुक टेलिग्राम जो भी ग्रूप है वापर शेयर कर दीजे तो स्टार्ट करेंगे आज के लिक्चर को सबसे पहला पॉइंट आर्बिया ओफेसे टेंट का काम क्या होता है तो स्क्रीन पर आप देख सकते है धेर सारी फाइल से और इससे लिटेड़ी आपको वर्क होगा आपके जॉब प्रोफाइल है आपको क्या करना होगा यह फाइल्स सिक्वेंस वाइस अरेंज करने होगी आपको स्क्रीन पर एक इमेज दी है अगर ऑफेसर के टेबल पर इतनी सारी फाइल्स होगी तो डिफिनिटल उसका हेड़ेक बड़ेगा उसका टेंशन बड़ेगा तो आपको क्या करना होता है यह सारी फाइल्स जो भी काम की है वो टेबल पर रखनी है जो काम की नहीं है जिसका बेंडिंग वर्क हो चुका है वो कबड में रखनी है जो भी रिस्पेक्टेट कबड है उसमें रखनी है सार्ट आट करके रखनी है इन्शोर्ट आपको ऑफिसर को असेस्ट करना होगा उसका हेड़ेक कैसे कम हो उसका वर्कलोड कैसे शेयर हो यह आपको देखना हो तो आपको sequence wise department wise file cupboard में रखने होगी अर्रेंज करनी होगी जो भी required अगर कोई officer आपको कोई file require मागता है कोई file उसे चाहिए तो आपको निकाल कर दीनी होगी search करकर दीनी होगी साथ में ही यह files आपको अगर एक department से दुछ से department में ले जाने को कहा तो भी आपको करना होगा अगर कोई stationary work जैसे pen, pencil या फिर stamp, files यह कोई stationary work अगर officer को चाहिए stationary material चाहिए तो आपको लाकर देना होगा आर्बेक office में उनका एक store room होता है friends store room में यह सारे available होते है तो आपको यह सारे tables पर रखने होगे officer को जो भी कुछ चाहिए वो टेबल पर यह material रखने होगे अगर किसी इसकी shortage है तो वो भी आपको बता ना होगा respected department को और वो आपको provide कर देंगे next अगर कोई xerox निकालने को काया गया, print निकालने को काया गया तो यह काम भी office attendant को करना पड़ता है particular office में अगर एक table से दूसरे table में कोई files ले जानी है या फिर जैसे मुंबई में अब fort में fort एक इलाका है, तो fort इलाका में दो office है, old building एक new building है, तो एक building से दूसरे building में भी file ले जानी है या फिर मुंबई में जो fort का office है, वास से लेकर बेलबपूर के office में कोई files भीजनी है, तो office attendant को यह काम सोपा जाता है अब office hours क्या होता है, तो office hours मुंबई office के लिए है, सवादत से सवापाच, सुबह 10-15 से लेकर शाम के 5-15 तक, 7 hours की office attendant की duty रहती है, मुंबई office के लिए थोड़ा खाकी जैसा दिखता है, और male, female दोनों के लिए रहता है, आप यह नहीं कह सकते कि आप male है, female है, जो कुछ भी कुछ भी है, तो यह मैं uniform नहीं पहनूंगा, यह uniform compulsory होता है, आपको पहनना पढ़ता है next, क्या यह good career है, अच्चा career है आपके लिए, तो long term goals, पूरे lifetime के लिए आप यही जॉब में रहे, ऐसा मैं आपको नहीं कहूंगा देखे, यह job किसके लिए है, अगर आप financially थोड़ा बहुत, आपको problems है, आप earning learning करना चाते है, मतलब आपकी degree चालू है, 12th complete कर लिया और आप degree की पढ़ाई कर रहे है, तो पढ़ाई के साथ में ही आप अगर कुछ earning करना चाते है, तो आपके लिए job यह अच्छी है लेकिन permanent job, मतलब lifetime के लिए आप इसी job में रहे, यह मैं आपको recommend नहीं करूँगा, यह अगर आप higher education ले रहे है, 12th के बाद भी कुछ higher education ले रहे है, degree complete कर रहे है, तो आपको definitely इससे अच्छी job लग सकते है, banking sector में, banking में आपको जोसे SBI की job होगी, PO, SBI clerk, तो यह भी इससे अच्छी job है, अगर आप कहेंगे कि departmental exams, तो departmental exams देकर भी आप आगे जा सकते, लेकिन इतनी जल्दी नहीं देते आते हैं, आप जब join करोगे, उसके बाद में ऐसा नहीं होता कि आप join करोगे, तो डिरेकल आपको departmental exams देते आएगे, तो इस पर में एक अलग से वीडियो ब आप से यह job अच्छे है, अब फिलाल जो corona pandemic चल रहा है, तो आप देख रहोगे कि आपके आजवाज में ज्यादा से ज्यादा लोग जो सुकून में है, जिनके पास financial stability है, ऐसे कौन लोग है, तो सरकरी job वाल है, government job वाल है, क्योंकि businesses maximum lockdown के बचे से बिजनेस भी ठप पड़ चुके है, कोई भी आप अगर enterprise खोलते हैं, दुकान खोलते हैं, तो वो भी lockdown के बज़े से effect हो चुके है, यह फिर private jobs, तो private jobs definitely jobs से निकाला जा रहा है, job security उनके पास में कुछ नहीं है, कभी भी निकाल सकते हैं, उनके पास job security नहीं है, तो government job है, तो आपको financial stability मिलते हैं, मंतल अच्छे job के लिए इससे try करना चाहिए, हाँ, आपके जगर college के कोई भी fees रहती है, मान लिए आप engineering के पड़ा ही कर रहे है, तो आपके 30-40,000, 50-60,000 annual fees रहे हैं, 50-60,000 तो रहती है, तो आप इस job के हिसाब से अगर आप earning learning भी कर सकते हैं, side by side आपके engineering complete हो सकते हैं, या फिर कोई भी higher studies है, वो भी complete हो सकते हैं, अब देखिए, officer आपको कैसा treat करते हैं, तो RBI एक reputable organization है, तो ये इंडिया के banking industry का एक epic institution है, तो आपको officers कोई भी गलट treat नहीं करेंगे, आपको अच्छे साही treat करेंगे, बहुत सरे rumors है, friends कि आपको officers डाटते है, ऐसा करते है, वैसा करते ह करेंगे, आपको जो भी काम करने को है, वो तो definitely कहेंगे, friends, तो आपको कोई भी काम छोटा है, फिर बड़ा नहीं समझना है, लेकिन आपको कोई भी गलत comment नहीं करेंगे, आपको कोई नीचा दिखाने के कोशिश नहीं करेंगे, आपको अच्छे तरीक से teamwork की तरह पर आपक आपको अच्छे ही ट्रीट करेंगे, आपको कोई भी गलत ट्रीट नहीं करेंगे, तो आपके अगर कोई मन में ऐसा होगा, कि ये class 4 की post है, मुझे नीचा दिखाएंगे, कम ट्रीट करेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है, आपकी जो level है, सारे office attendant समान होता है, एक ही level के होता है हाँ, उनके posting उनके rank के नुसार से अलग होती है, आपका जो online score होता है, उसके साब से आपको office भी assist होता है, और lot होता है, तो लेकिन treatment जो मिलते है, वो समान मिलते है, तो यही सारे important points है friends, RBI office attendant से related, तो मैंने आपके सारे doubts clear करवा दिया है, आपका officer कैसा treat करते है, आपकी uniform कैस रहेगी, office का time कैसा रहेगा, आपका काम क्या रहेगा, RBI में environment, बिल्कुल एक employee, healthy environment होता है friends, कोई भी ऐसा गलत environment नहीं मिलेगा, एक corporate level का environment आपको देखने को मिलेगा, next video में आपको मैं LPT करवाने वाला हो, LPT number 5, already मैंने 4 mock test आपको provide की है, 1, 2, 3, 4, अगर आपने वो देखी नहीं है, तो पहले sequence wise वो देख लिजे, next video में आपको मैं mock test number 5 करवाने वाला हो, already medical के test कैसे होता है, document verification कैसे होता है, यह सारे experience मैंने आपके साथ में share कर दिये है, जल् अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ friends, तो like जरूर कीज़े और अपने दोस्तों के साथ में इसके link share कर दिजे, thank you अगर आप banking के लिए prepare कर रहे हैं, तो मैं आपको recommend करूँगा testbook.com, testbook.com पर सारे exams के लिए ssc banking, defense, सारे exams के लिए mock test और courses available है, अगर आप मेरा code apply करेंगे, मेरा discount code apply करेंगे, तो आपको 10% off मिल जाएगा, 10% discount मिल जाएगा, discount code मैंने description box में दिया है, आप check कर सकते हैं, या फिर link पे उस पर जाकर आप purchase कर सकते हैं, आपको 10% सारे courses पर या फिर mock test पर discount मिल जाएगा, thank you.